हेलो एब्रिवान स्वाध्यन पर स्वागत है आज हम एक कहानी देखेंगे सिर्षक है प्यासा कववा एक बार की बात है एक जंगल में एक कववा रहता था एक दिन उसे बड़ी जोर से प्यास लगी वो पानी की तलास में बहुत दूर तक उड़ता रहा परंतु कहीं भी उ जब वह बहुत ठग गया तो उसे आखिर में एक घड़ा दिखाई दिया जिसमें थोड़ा सा पानी था जब कववा ने पानी पिना चाहा तो उसकी चोंच पानी तक नहीं जा सकी उसने हर तरह से पानी पिने की कोशिस की पर सब बेकार गई कववा बेचेन हो उठा तभी उसे एक उपाय सुझा उसने आसपास से कंकड एकतरीत करके एके करके अपनी चोंच से घड़े में तब तक डाले जब तक पानी उपर नहीं आ गया फिर पानी उपर आने से कोवे ने जी भर कर पानी पिया इस तरह कोवे ने अपनी मेहनत और सहन सकती से अपनी प्यास बुझाई और अपनी जान बचाई आओ सुनेंगे एक कहानी थोड़ी सी सुनी थोड़ी अन सुनी एक कववा प्यासा था मटके में पानी थोड़ा था कववे ने डाला कंकर पानी आया उपर कववे ने पिया पानी खत्म हुई यह कहानी कहानी से सीख जिसके पास धहर्य है वो सब कुछ कर सकता है धन्यवाद इससे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए वेल आइकन को दबा दीजिए अब्सक्राइब